Hello students, welcome in my channel आपको पता ही है कि इस बार एक्जाम में आपके short questions ज़्यादा marks क्या रहे हैं तो हम इस वीडियो में 8 chapter के short questions करेंगे 10th class के 8 chapter में से आपके इस तरह के questions maximum आते हैं जिसमें आपको 6 mathematical functions हैं cosine 10 ये सभी 6 functions हैं उनमें से एक function आपको दे दिया जाता है cos A अगर आपको दे दिया जाता है और आपको बोलती है tangent A find out करो then the value of tangent A हमें इन चारों में से बतानी है कौन सी है तो सबसे पहले हम इसका cos का rule लिख लेंगे जो हमें दिया गया है cos A हमें क्योंकि इसमें given है तो cos का हमें rule पता है base by hypotenuse हम इसके लिए एक right angle triangle बना लगते है side में right angle triangle जो हमने बनाई है यह base है यह hypotenuse है यह perpendicular है यह base perpendicular hypotenuse base हमें दिया हुआ है 4 base हमें दिया हुआ है 4 hypotenuse दिया हुआ है 5 तो सबसे पहले हमें P पता होना चाहिए क्योंकि tangent A का भी formula आपको पता है tangent A का formula क्या होता है perpendicular by base perpendicular by base तो हमें perpendicular अगर पता होगा base हमें पता है हम उसकी value put कर लेंगे इसके लिए हम pythagoras यूज़ करेंगे जिसमें क्या होता है hypotenuse square equal to perpendicular square plus base square hypotenuse कितना है इसमें 5 है तो 5 square P की value हमें नहीं पता B की value 4 है 4 square 5 का square हो जाएगा 25 E square 4 का square कितना हो जाएगा 16 कहीं बच्चे क्या कर लेते है 4 का square 8 लिख लेते हैं जो कि wrong है क्योंकि 4 का square का मतलब है 4 को 4 से multiply करना है ना कि 4 को 2 से multiply करना है 4 into 4 कितना हो जाता है 16 ठीक है अब हम 16 को अधर ले जाएगे 25 minus 16 हो जाएगा equal to P square इनको minus करेंगी 9 आ जाएगा अब हमें देखना है 9 किसका square होता है 3 का होता है ना 9 होता है 3 का square इससे हमें P मिल जाएगा 3 square P square के equal है तो 3 किसके equal आ जाएगा P के तो P कितना आ गया है 3 अब P की value हम इसमें अगर fill करने 3 और base हमें पता ही था base कितना है 4 3 by 4 यानि option number B is the correct answer तो मैं आपको revision के लिए और questions दे रहती हूँ और आपने मुझे comment section में उनके answer question number 2 जो मैंने रखा है same रखा है question number 1 की तरह है हमें sine theta 4 by 5 दिया है tangent theta find out करना है आपको 3 options दिये गई है तो आपने यह question की help से यह question निकालना है these questions are very very important यह दोनों sums बहुत important यह different style का question है tangent 64 by code 26 तो इसमें आपकी identity use होती है जो आपको एक पता है tangent 90 minus theta equal to क्या होता है code theta ठीक है तो हम यह use करेंगे यानि अगर हम tangent 90 minus 64 लिखेंगे तो क्या बनता है वो वो बन जाता है code 90 minus जो भी angle है तो 64 degree वो बन जाता है that means हम इस तरह से इसको convert कर सकते है इस formula को अब यहाँ पर tangent है code है हम दुनों को same function बनाएंगे या तो आप tangent को code बना लीजिए या code को tangent बना लीजिए ठीक है तो हम क्या करेंगे जो उपर दिया है उसको ही हम change करते है नीचे बाले से इसको हमने अगर change करना है न तो क्या बनेगा अगर tangent को code बना लीजिए तो code 90 माइनस 64 बन जाता है ठीक है क्योंकि tangent चो change होता है code में change होता है tangent किसमें change होता है code में और 90 माइनस यह बाले अंगल आ जाता है इस तरह से हम यह formula यूज़ करते है code 64 26 है यह आ जाएगा दोनों आपस में cancel हो जाएगे और one answer आ जाएगा आपको इसकी trick भी बता देती हूँ अगर 64 और 26 इस तरह से आपको angles दिये गए है अगर इन दोनों का add करने पर 64 26 को अगर हम add करते हैं तो कितना आता है 90 आ रहे है न अगर यह 90 आ रहे है तो हमारी 90 वाली identity लगीगी ठीक है और आपको यह भी पता है कि tangent quote में change होता है quote tangent में change होता है जब यह identity रखती है tangent जो है quote में convert होता है और quote tangent में तो इस तरह के questions का answer हमेशा 1 आता है अगर वो by में है अगर यह ही question minus में हो यानि tangent 64 minus quote 26 अगर यह दोनों minus में हो तो वो 0 answer आ जाता है क्योंकि हमें short चो question है MCQ जल्दी करने होते हैं तो हम यह trick अपना सकते हैं इन दोनों को जोड़ेंगे तो 90 बनता है और tangent क्योंकि quote में change होता है इसलिए अगर वो subtraction में है तो 0 और अगर divide में है तो 1 answer आता है देखो कैसे tangent को हम फिर से quote में change कर रहे है और quote में change करेंगे तो quote 90 minus यह एंगल आ जाएगा minus quote 26 ठीक है यह बन जाएगा quote 90 में से 64 minus करने पर 26 आता है और दोनों को subtract करते हैं तो 0 आता है ठीक है हमारा question number 4 मान लेंगे इसको एक different question बन जाएगा इसमें tangent quote की जंग है अगर sin 64 minus cost 96 होता है तो भी तो same ही होता न क्योंकि उनकी identity भी same ही है क्या होती है identity sin 90 minus जो भी angle है A है मान लो तो वो को से होता है यही होती है इसकी identity जो हम करते हैं exercise 8.3 exercise 8.3 में इस तरह के sums आपके आते हैं now next sum is 1 minus tangent square 45 by 1 plus tangent square 45 इनके options बताने है तो जैसे की हमें value बता है tangent 45 की value कितने होती है tangent 45 की value होती है 1 यह आपको table से learn करनी होई की ठीक है यह बन जाएगा 1 square 1 plus tangent square अब यह बन जाएगा 1 minus 1 1 plus 1 1 square क्योंकि 1 होता है 1 minus 1 0 1 plus 1 2 0 by 2 कितना होता है 0 0 by 2 equal to 0 अब हमें option 0 भी दिया होए तो D option is the correct option question number 2 is also same as question number 1 तो सभी students उसको solve कीजे और मुझे comment section में इसका अंसर भीजे अब कितना है बसके अच्वाब बनाएगा